दोस्तों, यदि आप बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो प्राथमिक स्तर का क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी एक वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, क्योंकि पिछली बार दो शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, मेल का अलग और फीमेल का अलग। तो जो मेल वाला क्वेश्चन पेपर था उसके हम सामान्य अध्ययन के क्वेश्चंस अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर चेक कीजिएगा। ये सेट ई ऑफिशियल जो पेपर वेबसाइट पर अपलोड किया गया था, सेट ई वाला क्वेश्चन पेपर है और इसके हम क्वेश्चंस स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह से, क्योंकि इसके पहले के जो क्वेश्चंस हैं वो मैथमेटिक्स के हैं और इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कराएंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं, शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें, क्योंकि अगस्त में फिर से बीपीएससी टीआरई पॉइंट थ्री की वैकेंसी आएगी, तो आप लोग पहले से बेहतरीन तैयारी कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है यहाँ पर, भू स्थिर उपग्रह घूमता है ध्रुवों के ऊपर किसी भी ऊंचाई पर, स्थिर ऊंचाई पर, उस ऊंचाई पर जो द्रव्यमान पर निर्भर हो, उपर्युक्त में से एक से अधिक या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है और इस प्रश्न का आंसर होगा भू स्थिर जो उपग्रह होता है यह एक स्थिर ऊंचाई पर ही घूमता है, तो यहां पर आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रिज्म द्वारा सफेद प्रकाश के परिक्षेपण में कौन सा रंग अधिक विचलित होता है? हरा, लाल, बैंगनी या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। प्रश्न संख्या 18 के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा बैंगनी जो रंग होता है वो सबसे अधिक विचलित होता है प्रिज्म द्वारा सफेद प्रकाश के परिक्षेपण में। क्वेश्चन का लेवल भी आपको देखना है, सिर्फ क्वेश्चन आंसर नहीं। एनसीईआरटी एससीईआरटी से उठकर के क्वेश्चंस आए हैं। देखिए, पद जब कम होते हैं, फॉर्म ज़्यादा भरते हैं, तो बीपीएससी इसी तरीके का क्वेश्चन पेपर सेट करता है। आधे क्वेश्चन जो होंगे वो आपके आसान होंगे, मतलब आपके पढ़े हुए होंगे, यूज़र फ्रेंडली होंगे, बट कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको लगेगा कि आपने इससे पहले कभी नहीं पढ़े हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मेघ गर्जन के समय निम्नलिखित में से क्या सुरक्षित है? तो यहाँ पर आयोग का जो आंसर है वो है कि अगर मेघ गर्जन हो रहा है तो आप छोटे पेड़ के नीचे आश्रय ले लें, ताकि अगर आप सेफ जगह में यहाँ पर पहुंच जाएंगे। छोटा पेड़ होगा तो अगर मेघ गर्जन होता भी है तो उससे आपको किसी भी प्रकार की हानि नहीं होगी। उन्नीस के लिए यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। स्वतंत्र रूप से पृथ्वी की ओर गिरते हुए निकाय की कुल ऊर्जा घटती है, बढ़ती है, स्थिर रहती है या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर बीस में आपका सही जवाब हो जाएगा। देखिए, स्वतंत्र रूप से पृथ्वी की ओर से गिरते हुए निकाय, तो उसकी ऊर्जा क्या होगा? स्थिर रहेगी। यहां पर आपका क्वेश्चन नंबर बीस के लिए सी विकल्प सही हो जाएगा। इक्कीसवां प्रश्न है, नेत्रदाता में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? लेंस, कॉर्निया, पूरी आंख या फिर एक से अधिक। इक्कीसवें प्रश्न में आपका उत्तर हो जाएगा कॉर्निया।
अगला प्रश्न है विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम। अब जैसे क्वेश्चन नंबर 21 था कॉर्निया वाला, ये ये क्वेश्चन बिल्कुल फ्रेंडली है, आपने इनको कई बार पढ़ा होगा, कई अलग अलग परीक्षाओं में इन प्रश्नों को पूछा भी गया है। बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम होता है कोबालामिन। निम्नलिखित में से अम्ल क्षार का संकेतक है, ये भी आपने पढ़ा होगा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तेईस में सिरका, हल्दी, खाने वाला सोडा दिया गया है और अम्ल क्षार का संकेतक आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर तेईस के लिए सही जवाब हो जाएगा हल्दी। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौबीस, जब मृदा अतिक्षारीय हो, जब मृदा अतिक्षारीय हो तो उसमें पौधे पैदा नहीं होते। मृदा की गुणवत्ता में सुधार के लिए क्या करना चाहिए? तो इसमें चूने का प्रयोग नहीं करना है और ना ही कैलामाइन का प्रयोग करना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस में आपका उत्तर हो जाएगा कार्बनिक पदार्थ। तो मृदा की गुणवत्ता में सुधार के लिए कार्बनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाना चाहिए। इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या पूछ रहा है। ये भी प्रश्न आपने कई बार पढ़ा होगा, तो कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो आपको लगे कि बहुत आसान आए हैं, लेकिन बाकी के जब आप क्वेश्चंस देखेंगे तो पेपर की कठिनाई का स्तर आप समझ पाएंगे। फॉरेनहाइट पैमाने पर परम शून्य का मान कितना होता है? परम शून्य का मान पूछा जा रहा है, वो भी फॉरेनहाइट पैमाने पर। तो इस प्रश्न का आपका आंसर क्या जाएगा? क्वेश्चन नंबर पच्चीस के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा minus four four five nine point four Fahrenheit. Question number छब्बीस देखिएगा, प्रकाश तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगे, अनुदैर्घ्य तरंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगे या फिर उपरोक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, जो प्रकाश तरंगे होती हैं ये विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं और इनको हम किस कैटेगरी में रखते हैं? तो अनुप्रस्थ तरंगों के अंतर्गत रखते हैं। तो यहाँ पर आपका उत्तर फाइनल जाएगा डी ऑप्शन के साथ। प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान क्या है? सात से अधिक, सात से कम, दस और चौदह के बीच या फिर एक से अधिक। प्रश्न संख्या सत्ताईस में आपका आंसर हो जाएगा सात से कम, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, वन जीबी किसके बराबर होता है? एक तरीके से कंप्यूटर से प्रश्न है या फिर आप कह सकते हैं कि सामान्य अध्ययन से। तो एक हज़ार चौबीस एम बी मेगाबाइट के बराबर होगा। उनतीसवां प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं, ये कौन सी अभिक्रिया होगी? केमिस्ट्री से क्वेश्चन है, साइंस के अंतर्गत। उनतीसवें प्रश्न में आपका उत्तर हो जाएगा उदासीनी प्रक्रिया, उदासीनीकरण अभिक्रिया के तहत सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया के फलस्वरूप सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं। ये प्रक्रिया उदासीनीकरण का एक उदाहरण है। ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, वसा अम्ल। क्वेश्चन नंबर तीस में आपका सही जवाब हो जाएगा। पूछा जा रहा है आपसे कि ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? ग्लूकोज का उपयोग करती है। बी विकल्प सही होगा। पीयूष ग्रंथि का कार्य क्या है? पुरुष में यौन अंगों को विकसित करना, मास्टर ग्रंथि भी इसको कहा जाता है। और इकतीसवें प्रश्न में जो विकल्प दिए गए हैं ये तीनों ही विकल्प सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा एक से अधिक। मस्तिष्क के कौन से भाग रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं? तो ऑप्शन यहाँ पर है रीढ़ की हड्डी, खोपड़ी और हाइपोथैलेमस, पोन्स मेडुला और सेरिबेलम। यहाँ पर आपका बत्तीसवें प्रश्न में आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, पोन्स मेडुला और सेरिबेलम जो है रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं। तो बत्तीसवें प्रश्न में सी विकल्प के साथ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारत ने किस देश के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने की घोषणा की है? रूस, ब्रिटेन, ब्राजील, उपर्युक्त में से एक से अधिक। प्रश्न संख्या तैंतीस में आपका आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। ठीक है, ब्रिटेन के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने की घोषणा की गई है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत की नव उद्घाटित संसद में सांसदों के लिए कुल कितनी सीटें बनाई गई हैं? इस टॉपिक से प्रश्न इस बार भी पूछा गया है, बट इस बार सीटों की संख्या नहीं, दूसरा प्रश्न पूछा गया है कि संसद के डिजाइन को किसने तैयार किया है। अगर आपको इस प्रश्न का आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। उत्तर होगा यहाँ पर बारह सौ बहत्तर। भारत सरकार ने किसान बीमा दावों के लिए कौन सा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? Kushal platform, green platform, digi claim platform, उपयुक्त में से एक से अधिक या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। थर्टी फाइव नंबर का प्रश्न है और आंसर हो जाएगा डिजी क्लेम प्लेटफॉर्म जो है ये भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है किसान बीमा दावों के लिए। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, छत्तीसवां प्रश्न है कि नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अमित छत्री, सुमित छत्री, के सिवन या फिर एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में आंसर हो जाएगा Amit Chhetri, option number first सही होगा। बिहार मद्य निषेध और उत्पाद शुल्क संशोधन अधिनियम 2022 के अनुसार शराब की ढुलाई करने वाले वाहनों को छोड़ने हेतु जुर्माने के रूप में उनकी बीमित राशि का कितना प्रतिशत देना होगा? क्वेश्चन नंबर सैंतीस बिहार करंट अफेयर से प्रश्न है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा यहाँ पर दस प्रतिशत देना होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिएगा, पूछा जा रहा है कि एयरबस एवं बोइंग से मुकाबले के लिए किस देश ने सी नाइन हंड्रेड नाइनटीन यात्री विमान बनाया है? भारत, चीन या फिर ब्रिटेन? क्वेश्चन नंबर अड़तीस में आपका सही जवाब हो जाएगा चीन। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, कृतिराज सिंह किस खेल से संबंधित है? भारत्तोलन, बैडमिंटन, क्रिकेट या फिर एक से अधिक? उनतालीस में आंसर होगा भारत्तोलन। क्वेश्चन नंबर चालीस, बिहार उद्योग विभाग द्वारा जारी औद्योगिक विकास रैंकिंग 2022 में किस जिले ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है? क्वेश्चन नंबर चालीस की अगर हम बात करें तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सिवान, अर्थात ऑप्शन नंबर फर्स्ट। इकतालीसवां प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, सेट ई के क्वेश्चंस आपको हल कराए जा रहे हैं। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय निम्नलिखित में से किसे जारी कर सकता है? और इस पेपर 120 नंबर के क्वेश्चन पेपर में फीमेल का कट ऑफ I think सत्तावन प्लस गया था, यानी सत्तावन या अट्ठावन प्लस गया था। तो अट्ठावन से अभी सप्लीमेंट्री रिजल्ट में कुछ कट ऑफ थोड़ा सा हल्का डाउन भी हुआ, I think कुछ डेट ऑफ बर्थ का भी इशू था, लेकिन ये मान करके चलिएगा कि 120 में जिसके 50 परसेंट नंबर थे, सत्तावन अट्ठावन भूल जाइए, अगर आपके यहाँ पर नंबर फीमेल में 60 प्लस थे वो सभी लोग नौकरी कर रहे हैं, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन जरूर टफ होते हैं हर पेपर में, इसको लेकर के आपको घबराना नहीं है, बाकी जो आपकी तैयारी है वो करनी है। भाई जिसके 60 नंबर सही आ गए वो नौकरी कर रहा है, 60 गलत हो गए चलेगा ना। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर रिट। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा बांध महानदी पर स्थित है? तो हीराकुंड और दुधवा दोनों ही बांध महानदी पर स्थित है, आंसर जाएगा डी के साथ। अल अक्सा मस्जिद जो हाल ही में खबरों में थी किस शहर में स्थित है? रोम, जेरूसलम, रियाद या फिर उपरोक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर 43 में आंसर हो जाएगा जेरूसलम। 44 की बात करें, आंसर हो जाएगा यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस्य है? बेल्जियम, कनाडा, डेनमार्क। तो ये तीनों ही सदस्य देश जो हैं ये नाटो के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इसका आंसर जाएगा विकल्प डी के साथ। क्वेश्चन नंबर 45 देखिएगा, कथन एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य ये किसके साथ संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 45 में आंसर होगा जी ट्वेंटी के साथ संबंधित है कथन एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, क्वाड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर चार देशों की बात करें, भारत, अमेरिका, जापान, ये भी सही है। इस, इसकी शुरुआत 2004 में हो गई थी, लेकिन अस्तित्व में 2007 में आया था, और ये तीनों ही बातें संबंध में सही है, इसलिए इसका आंसर जाएगा डी के साथ। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, कौटिल्य किस स्थान में राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के प्राध्यापक थे? नालंदा, पाटलिपुत्र, तक्षशिला या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगर आप YouTube पे आंसर की वाला इस तरीके का कोई वीडियो देख चुके हैं तो इसमें आपको आंसर अलग देखने को मिल सकते हैं। इस वीडियो में जो आंसर बताए जा रहे हैं आयोग की फाइनल आंसर की के बाद जो आंसर दिए गए थे वही आपको बताए जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 47 की अगर हम बात करें, आंसर हो जाएगा यहाँ पर तक्षशिला, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 48, बिहार में 1781 के विद्रोह के बारे में कौन सा कथन सही है? यह जमींदारों द्वारा किया गया विद्रोह था, यह किसानों द्वारा किया गया विद्रोह था, अंग्रेज बिना किसी परेशानी के विद्रोह को कुचलने में सफल रहे। प्रश्न संख्या 48 में आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक कथन सत्य हैं 1781 के विद्रोह के बारे में। ये जो विद्रोह हैं इनसे क्वेश्चन जरूर आते हैं। 1781 का विद्रोह हो गया। तो यहाँ पर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 49 की। पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा शीत कटिबंधी में आता है? ठीक है, तो इस संबंध में भी जो कथन दिए गए हैं वो एक से अधिक सही हैं, इसलिए इसका आंसर गया है ऑप्शन नंबर डी के साथ शीत कटिबंध के बारे में आपका यहाँ पर आंसर चला जाएगा option number D. Question number 50 देखिएगा, पूछा जा रहा है कि सतलुज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के भाग को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 50, उत्तर हो जाएगा कुमायूं हिमालय के नाम से जाना जाता है। पहला विकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 2011 की जनगणना के अनुसार सिक्किम की जनसंख्या 6 लाख है। अगला, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य है, गलत है ये कथन, ये भी गलत है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा इक्यावन के लिए पहला विकल्प, 2011 की जनगणना के अनुसार सिक्किम की जनसंख्या 6 लाख है। भारत में उन्नीस सौ बावन की राष्ट्रीय वन नीति में उल्लेखित देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का वांछित प्रतिशत कितना होना चाहिए? कितना होना चाहिए आपसे पूछा जा रहा है। कुल भौगोलिक क्षेत्र में कितने प्रतिशत वन जो है होने चाहिए? प्रश्न संख्या 52 में आपका आंसर क्या जाएगा? 33 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएंगे। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा स्थानांतरित कृषि का नाम है? बेबर, दहिया, पोदू। स्थानांतरित कृषि के नाम आपसे पूछे जा रहे हैं। प्रश्न संख्या तिरपन के लिए आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से एक से अधिक, ठीक है, क्योंकि बेबर भी है और दहिया भी है, तो यहाँ पर आपका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अमेजन बेसिन में एक बड़े मकान को क्या नाम दिया गया है जिसकी छत की तिरछी खड़ी ढाल होती है? मैनियोक, मलोका, कसावा। प्रश्न संख्या चौवन, प्रश्न संख्या चौवन के लिए सही जवाब होगा मलोका, ऑप्शन नंबर बी के साथ। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिएगा, ऐतिहासिक दक्षिणापथ नामक क्षेत्र का विस्तार है। विंध्याचल पर्वत श्रेणी से कृष्णा नदी के मध्य, विंध्याचल पर्वत श्रेणी से कावेरी नदी के मध्य, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी से नीलगिरी के मध्य, उपर्युक्त में से एक से अधिक। प्रश्न संख्या पचपन में आपका आंसर हो जाएगा जो दक्षिणापथ का विस्तार है ये इस संबंध में जो कथन दिए गए हैं एक से अधिक वो सही है, तो पचपन के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिएगा, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र के बीच मुख्य जल विभाजक है। दिल्ली रिज मालवा का पठार और बुंदेलखंड, दिल्ली रिज अरावली पर्वत श्रेणी सह्याद्रि और अमरकंटक की पहाड़ियाँ, दिल्ली रिज मालवा का पठार और छोटा नागपुर का पठार। क्वेश्चन नंबर छप्पन, तो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के बीच की अगर हम बात करें, आंसर हो जाएगा प्रश्न संख्या छप्पन के लिए दिल्ली रिज अरावली पर्वत श्रेणी सहाद सह्याद्रि और अमरकंटक की पहाड़ियाँ। क्वेश्चन नंबर सत्तावन में पूछा जा रहा है, शीतकाल में उत्तर पश्चिम भारत में सक्रिय रहने वाले पश्चिमी विक्षोभ की उत्पत्ति स्थल क्या है? एशिया माइनर, एशिया, पश्चिमी एशिया, पश्चिमी एशिया का भूमध्य सागरीय तटीय क्षेत्र। प्रश्न संख्या सत्तावन में आपका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से यहाँ पर सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, पश्चिमी एशिया का भूमध्य सागरीय तटीय क्षेत्र, तो सत्तावन के लिए विकल्प चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। जी टी त्रिवार्था के अनुसार भारत में एएम प्रकार की जलवायु का क्षेत्र है। मेघालय का पठार, पश्चिमी घाट, कोरोमंडल तटीय क्षेत्र, उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन में आपका उत्तर हो जाएगा पश्चिमी घाट। अगला प्रश्न देखिएगा, ये अगर हम बात करें यहाँ पर एएम प्रकार की जलवायु क्या होती, तो जलवायु के उष्ण कटिबंधीय समूह को तीन भागों में बांटा जाता है, एएफ, एएम और एडब्ल्यू। एएफ में आ जाती है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु, एएम में आती है उष्ण कटिबंधीय मानसून जलवायु, और बात करें अगर हम यहाँ पर तीसरी प्रकार की जलवायु में, तो एडब्ल्यू में आती है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु, जिससे शीत ऋतु शुष्क होती है। ये एनसीईआरटी से ही प्रश्न पूछा गया है, विश्व की जलवायु से ये प्रश्न है। एनसीईआरटी में जब आप पढ़ेंगे तो इसका डिटेल विश्लेषण आपको देखने को मिलेगा। जीटी त्रिवार्था के अनुसार एएम प्रकार की जलवायु का यहाँ पर आपसे क्षेत्र पूछा गया था, तो आपने आंसर दिया पश्चिमी घाट। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अगला है, उत्तरी भारत में शीतकाल में उपजाई जाने वाली चावल की फसलों के स्थानीय नाम पूछे जा रहे हैं। अब ये क्वेश्चन किसी ने नहीं पढ़ा होगा, बहुत कम प्राथमिक स्तर के पेपर में ऐसे प्रश्नों की उम्मीद नहीं की जाती, बट आया है तो आपको आंसर यहाँ पर जान लेना है, अमन, शाली और अगहनी। निम्नलिखित में से कौन सी मध्यवर्ती गंगा के मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश की विशेषता नहीं है? क्वेश्चन नंबर साठ, प्रश्न संख्या साठ में आपका आंसर क्या होगा कि कौन सी विशेषता नहीं है। ठीक है, ये जो विशेषताएं दी गई हैं, ये जो विशेषताएं दी गई हैं, ये कोई भी विशेषता मध्यवर्ती गंगा कोई भी विशेषता नहीं है, इसीलिए इसका आंसर आयोग ने ई माना है, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न देखिएगा, अगर यहाँ पर विशेषताएं होती तो ऑप्शन आपका चला जाता डी वाला कि एक से अधिक, लेकिन ऐसा नहीं है। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या इकसठ पूछ रहा है यहाँ पर इनमें से समाचार पत्र न्यू इंडिया से संबंधित कौन थे? एक यंग इंडिया है और एक न्यू इंडिया है। यहाँ पर आपसे न्यू इंडिया पूछा जा रहा है और इससे संबंधित व्यक्ति का नाम है, आ, महिला का नाम है एनी बेसेंट। तो यहाँ पर आपका इकसठ के लिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने स्वदेश बांधव समिति का गठन किया था? ये भी प्रश्न बहुत कम ही लोगों ने पढ़ा होगा। क्वेश्चन नंबर बासठ में आपका उत्तर हो जाएगा अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा स्वदेश बांधव समिति का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर बासठ के लिए पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चंपारण नील आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन थे? क्वेश्चन नंबर 63 उत्तर होगा यहाँ पर एक से अधिक, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, किस तिथि को अगस्त क्रांति 1942 के दौरान लिन लिथिगो ने पटना एवं इसके आसपास की भीड़ पर गोली चलाने का आदेश दिया था? क्वेश्चन नंबर चौंसठ में आपका आंसर क्या जाएगा? चौंसठ का आंसर जो है वो अलग है क्योंकि यहाँ पर वो तारीख नहीं दी गई है, ठीक है, जब ये आदेश दिया गया था। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई के साथ। चलिए, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा 11 अगस्त, इसी वजह से इसका आंसर उपयुक्त में से कोई नहीं दिया गया है। और अगर आपको इस प्रश्न में डाउट है कि चंपारण नील आंदोलन के साथ कौन था, तो नरहरि पारेख थे और देसाई थे, इसी वजह से इसका आंसर डी गया है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह आंदोलन लंबी दाढ़ी रखने पर कर लगाए जाने के कारण हुआ था? क्वेश्चन नंबर छाछठ में आंसर होगा वहाबी आंदोलन। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखिएगा, किस षड्यंत्र के मामले में तीन अंग्रेजों को साजिश करने के लिए कारागार में अवरुद्ध किया गया था? प्रश्न संख्या सड़सठ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर विकल्प आपका सही हो जाता है मेरठ षड्यंत्र मामला। पूना पैक्ट का उद्देश्य क्या था? रियासतों के साथ संघ का निर्माण, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में महिलाओं का प्रतिनिधित्व, दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व, उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर अड़सठ में आपका आंसर होगा पूना पैक्ट का उद्देश्य आपसे पूछा जा रहा है और इस संबंध में आपका सही जवाब हो जाएगा दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व। प्रथम अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी सम्मेलन कहाँ हुआ? भागलपुर, मुजफ्फरपुर या फिर पटना? क्वेश्चन नंबर उनहत्तर आंसर होगा पटना में हुआ। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिएगा यहाँ पर, biography of Kunwar Singh and Amar Singh के लेखक कौन हैं? एम एन राव, कालीकिंकर दत्त, जवाहरलाल नेहरू, उपर्युक्त में से एक से अधिक।
प्रश्न संख्या सत्तर में आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ कालीकिंकर दत्त। सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरा त्रिपुरी अधिवेशन में किसको हराकर अध्यक्ष बने थे? क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, आंसर हो जाएगा यहाँ पर Pattabhi Sitaramayya, option number A सही हो जाएगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विषय में कौन सा कथन सत्य है? उन्होंने मूक नायक का प्रकाशन किया, उन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की, उन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की, उनका देहांत उन्नीस सौ छप्पन में हो गया। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, देखिए भीमराव अंबेडकर के बारे में सही कथन आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर की बात करें तो इस संबंध में जो अंबेडकर साहब के कथन दिए गए हैं वो सभी कथन सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा एक से अधिक। अगला प्रश्न देखिएगा क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, सौ तक आपको कराएंगे। यहाँ पर जो है आंदोलन के नाम दिए गए हैं और उससे संबंधित महत्वपूर्ण केंद्र दिए गए हैं, आपको सही मिलान करना है। नीचे आपको दिया गया कूट दिख रहा होगा, तो चलिए सही मिलान करते हैं, देखते हैं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। पहला दिया गया है कि नील के पौधे लगाने वालों का आंदोलन जो है किससे संबंधित था। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 73 के लिए देखिएगा, आप वीडियो को रोक करके अपने कॉपी पेन मिला मतलब उठा करके भी इसको मिलान कर सकते हैं। प्रश्न संख्या तिहत्तर की अगर हम बात करें तो ए के साथ जाएगा यहाँ पर आपका चंपारण। फिर है खेतिहर सत्याग्रह का संबंध किससे था? खेरा से था, यानी बी का जाएगा आपका सी के साथ, ठीक है। अब बच रहा है कपास मिल मजदूरों का सत्याग्रह, ये अहमदाबाद से संबंधित था, तो आपने इतने मिला लिए हैं, लास्ट आपका बच रहा है। उत्तर हो जाएगा यहाँ पर डी वाला मिलान जो होगा वो फोर्थ के साथ होगा, तो सी इसका सही कूट सही हो जाएगा। भारत में प्रेस की स्वतंत्रता लोगों को प्राप्त है क्योंकि, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर में आपका ऑप्शन दिया गया है कि यह संसद की विधि के तहत लोगों के लिए उपलब्ध है, यह भारत के संविधान में विशेष रूप से प्रदत्त है। अगला प्रश्न कहता है कि यह विचाराभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है। प्रश्न संख्या 74, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा यह विचाराभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है। बाकायदा संविधान में एक आर्टिकल भी इस संबंध में दिया गया है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न के लिए। सूची यहाँ पर दी गई है, खनिज संसाधनों की संपन्नता परंतु औद्योगिकी औद्योगिकरण की कमी, इसका संबंध किससे है, किस प्रांत से है, इसको लेकर के यहाँ पर नीचे कूट दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 75, तो यहाँ पर जो ये औद्योगिकीकरण की कमी थी ये थी झारखंड में, अर्थात ए के साथ आपका जाएगा फर्स्ट और बी के साथ यहाँ पर सेकंड जाएगा। यहाँ पर बिल्कुल सामने सामने दिया गया है, इसलिए एक दो तीन चार और ए बी सी डी वाला जो ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न के लिए, प्रश्न संख्या अगला देखिएगा, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, निम्नलिखित सॉरी हिमालय हिमालयन यू नामक औषधि पौधा भारत के निम्नलिखित में से किस प्रांतों में पाया जाता है? हिमाचल प्रदेश तथा अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड तथा मध्य प्रदेश, और यहाँ पर दिया गया है जम्मू कश्मीर तथा असम, और उपर्युक्त में से एक से अधिक। प्रश्न संख्या है 76 और इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा हिमाचल प्रदेश तथा अरुणाचल प्रदेश। समुद्र पारी भारतीय नागरिकता यानी ओआईसी योजना भारत में निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा प्रारंभ की गई थी? क्वेश्चन नंबर 77 के लिए सही जवाब हो जाएगा आपका नागरिक नागरिकता संशोधन अधिनियम 2003 के तहत समुद्र पारी भारतीय नागरिकता योजना प्रारंभ की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में कठोर जाति व्यवस्था के लोप होने के मुख्य कारण के रूप में जाना जा सकता है? संविधान तथा इसकी आधारभूत संरचना, सामाजिक सुधार एवं आर्थिक विकास। आगे यहाँ पर दिया गया है साक्षरता एवं शिक्षा विकास या फिर एक से अधिक। प्रश्न संख्या 78, क्वेश्चन नंबर 78 सही जवाब होगा इस प्रश्न के लिए क्वेश्चन नंबर 78 के लिए एक से अधिक। जाति व्यवस्था के लोप होने के कारण पूछे जा रहे हैं क्योंकि ये सभी कारण इसके लिए जिम्मेदार हैं, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। क्वेश्चन नंबर 79 है, भारत की केंद्रीय सरकार का पंचायती राज मंत्रालय निम्नलिखित में से किस वर्ष निर्मित हुआ था? क्वेश्चन नंबर 79 में आपका आंसर हो जाएगा 2004। क्वेश्चन नंबर 80 देखिएगा, इनमें कौन विश्वास करता था कि एक साम्यवादी समाज भविष्य का प्राकृतिक समाज था? क्वेश्चन नंबर 80, प्रश्न संख्या 80 की अगर हम बात करें तो इस प्रश्न के लिए आंसर हो जाएगा Karl Marx. Question number 81, इनमें से कौन द सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक का लेखक है? Thomas Hobbes, John Locke, Jean Jacques Rousseau, उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, तो जीन जैक्स रूसो। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 82, निम्नलिखित आंदोलनों में से किसका भारतवर्ष के अंतर्गत बहुउद्देशीय परियोजनाओं के विरुद्ध शुभारंभ किया गया था? नर्मदा बचाओ आंदोलन, टिहरी बांध आंदोलन, चिपको आंदोलन या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। देखिए पूछा जा रहा है बहुउद्देशीय परियोजनाओं के विरुद्ध शुभारंभ एक से अधिक योजनाओं का किया गया था, तो 82 के लिए आंसर जाएगा डी के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य है?
क्वेश्चन नंबर 83 आप समझ रहे होंगे, यहाँ पर भी जो कथन दिए गए हैं सभी सही हैं, इसलिए आंसर हो जाएगा एक से अधिक। पाकिस्तान और the partition of India ये पुस्तक किसकी है? इकबाल, मोहम्मद अली जिन्ना, डॉक्टर भीमराव जी अंबेडकर, उपयुक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर 84 आंसर हो जाएगा यहाँ पर डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर, अर्थात सी ऑप्शन इसके लिए सही हो जाएगा। 85 देखिएगा, आयरलैंड को जबरदस्ती यूनाइटेड किंगडम में कब मिलाया गया? 1707, 1798, 1801। क्वेश्चन नंबर 85 आंसर हो जाएगा 1801 में। क्वेश्चन नंबर 86 देखिएगा, सर्व शिक्षा अभियान किसने प्रारंभ किया? प्रश्न संख्या छियासी, सर्व शिक्षा अभियान किसने प्रारंभ किया? अटल बिहारी वाजपेयी, यहाँ पर सी विकल्प सही हो जाएगा। श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ? क्वेश्चन नंबर 87 1948 में। अन्नपूर्णा योजना राशन कार्ड किसके लिए है? प्रश्न संख्या अट्ठासी, वृद्ध और गरीब लोग जो पैंसठ वर्ष से अधिक हों उनके लिए है अन्नपूर्णा राशन कार्ड योजना। क्वेश्चन नंबर 89 है, पारिस्थितिक तंत्र में वाई आकार का ऊर्जा प्रवाह मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? ओडम, लिंडमैन, क्लीमेंट्स या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। प्रश्न संख्या 89 उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ओडम के द्वारा दिया गया था। SO2 प्रदूषण सूचित होता है ऑर्किड द्वारा, मैंग्रोव द्वारा, लाइकेन द्वारा या फिर एक से अधिक। प्रश्न संख्या 90 आंसर हो जाएगा लाइकेन द्वारा। सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, इस प्रश्न में बहुत लोग कंफ्यूज हो गए थे चूंकि ये पक्षी अभ्यारण्य पूछा गया था, राष्ट्रीय उद्यान नहीं। क्वेश्चन नंबर 91 के लिए आंसर हो जाएगा कोई नहीं, क्योंकि इसका सही आंसर है गोवा। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 92, आईयूसीएन का मुख्यालय। देखिए ये प्रश्न आपके फ्रेंडली है, मतलब आपने इनको कई बार पढ़ा है, कई परीक्षाओं में पूछे गए हैं। 92 की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 92 के लिए बिल्कुल सही है स्विट्जरलैंड। अगला प्रश्न कहा जा रहा है एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में कितने प्रतिशत ऊर्जा अवशोषित होती है? आपने 10% लिंडेमैन का नियम पढ़ा होगा, 93 में आपका आंसर हो जाएगा 10%। 94 श्वसन मूल किसमें पाए जाते हैं? जलोद्भिद, मरुद्भिद, लवणोद्भिद या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। यहाँ पर आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक श्वसन मूल जो है वो पाए जाते हैं, यानी जलोद्भिद। और इस संबंध में <clears throat> एक से अधिक कथन सही है, इसलिए इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। क्वेश्चन नंबर 95 देखिएगा, कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है? तो पैन भी होता है और ओजोन भी द्वितीयक प्रदूषक है, तो यहाँ पर ए और सी मिलाकर के आपका आंसर जाएगा डी के साथ। क्वेश्चन नंबर 96, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह 10 प्रतिशत का नियम किसने दिया? अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख रहे हैं तो उम्मीद है आप इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। 96 में क्या आंसर होगा जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी अभी हमने आपको वीडियो में बताया। भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षावन कहाँ पाए जाते हैं? कर्नाटक में, हिमाचल प्रदेश में, केरल में, उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर 97 की अगर हम बात करें, आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्वेश्चन नंबर 98, भारत में मीथेन का मुख्य स्रोत क्या है? गेहूं का खेत, गन्ने का खेत, धान का खेत। उत्तर होगा यहाँ पर धान का खेत। 99 देखिएगा, वायुमंडल की किस परत का तापमान सबसे कम होता है? किस परत का तापमान सबसे कम होता है? तो मध्यमंडल यहाँ पर 99 के लिए सी विकल्प सही हो जाएगा। क्रमिक पोषी स्तर में विषाक्त पदार्थों की सांद्रता में वृद्धि को क्या कहते हैं? सुपोषण, जैव आवर्धन, जैव संचय, उपयुक्त में से एक से अधिक। उत्तर होगा जैव आवर्धन। निम्नलिखित में से कौन सा शुष्क तारंभी अनुक्रमण में अग्रगामी प्रजाति के रूप में कार्य करता है? लाइकेन, मनुष्य, जड़ी बूटी या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। 101 में आंसर हो जाएगा लाइकेन। रामसर सम्मेलन किसके संरक्षण से जुड़ा है? शुष्क भूमि, आर्द्र भूमि, वन या फिर एक से अधिक। उत्तर होगा यहाँ पर आर्द्र भूमि। रामसर सम्मेलन का संबंध आर्द्र भूमि से है। इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है? क्वेश्चन नंबर है 103, उत्तर हो जाएगा कैडमियम के कारण होता है। 104 देखिएगा, इन सीटू संरक्षण के अधीन शामिल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 104 देखिए, वनस्पति विज्ञान जो है इन सीटू के अंतर्गत नहीं आता है। 105 देखिएगा और आगे के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे रीजनिंग के। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, बाकी इसका जो पार्ट वन था, जो मॉर्निंग शिफ्ट के क्वेश्चंस थे, वो हमने कराए हैं इस वीडियो में। यहाँ पर वो वीडियो बन करके आ रहा है, क्लिक करके देखें। आपको आपकी परीक्षा के लिए शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।